हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका bitcoin DUNIYA में। मैं संजय वर्मा। दोस्तों, अपना crypto मार्केट बहुत ही ज़्यादा फियर में चल रहा है। बिटकॉइन की बात करें तो जून मंथ जब से स्टार्ट हुआ और आज के डेट में जिस प्राइस पे चल रहा है लगभग 25 परसेंट करीब का डाउन हुआ। और जुलाई मंथ जब से स्टार्ट हुआ तब से हम आज के डेट में कैलकुलेट करें तो लगभग 15 परसेंट करीब का। और वहीं आल्ट्स कॉइन की बात करें तो जो टॉप टॉप आल्ट्स कॉइन है वो 25 से 30 परसेंट करीब का डाउन हुआ है, खास तौर पर ये जो पिछला चौबीस घंटे बीता है उसमें। अब सभी के दिमाग में यही चल रहा है कि जो बिटकॉइन डाउन हो रहा है कहाँ तक नीचे जा सकता है, किस वजह से, किस रीजन से बिटकॉइन इस प्रकार डाउन हुआ है और किस लेवल पे हम लोग ये उम्मीद कर सकते हैं कि मार्केट रिकवर होना स्टार्ट होगा। तो इस समय के लिए जो ये तीन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है इन सब का जवाब आप सभी को इस वीडियो में मिलेगा। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आप सबको बताना चाहूंगा, देखिए आपका पोर्टफोलियो हो चाहे मेरा पोर्टफोलियो हो, चाहे उन लोग का जो लोग बड़े लेवल पे बिटकॉइन को होल्ड करके रखे हुए हैं या आल्ट्स कॉइन को बड़े लेवल पे होल्ड करके रखे, उन सब का पोर्टफोलियो डाउन हुआ है। तो ये दिमाग से अपने ख्याल निकाल दीजिए कि केवल आपका पोर्टफोलियो डाउन जा रहा है। मेरा जो एक्सपीरियंस रहा अपने crypto मार्केट को लेके, पिछला एक दो बुल रन मैंने देखा हुआ है, उसके हिसाब से मैं आपको बता दूं कि इस सिचुएशन में जो लोग अपने आप को संभाल लिए हैं, जो लोग अपने crypto करेंसी को होल्ड कर लिए हैं, वही लोग एक बड़े लेवल पर प्रॉफिट बना के गए हैं। हर बुल मार्केट के पहले इस प्रकार का डंप देखने को मिला है। रीजन भले बदले हो लेकिन जो बुल रन का प्रोसेस रहा है वो सेम इसी प्रकार से रहा है। और हमारे आसपास हमारे बहुत सारे मित्र और यहाँ तक कि हमारे जो व्यूअर्स हैं, आप लोग में से भी बहुत सारे ऐसे लोग होंगे जिनका ये कहना होगा कि वो 2018 2021 वाले बुल मार्केट में भी पैसे नहीं बनाए हैं। उसके पीछे रीजन यही रहा है कि जब बुल मार्केट आया है उसके पहले जो डंप आया है वहीं पर वो लोग एग्जिट मार दिए, वहीं पर अपने crypto करेंसी को सेल कर दिए हैं। आप में से कोई है तो कमेंट करके जरूर बताइएगा। तो ये सब कहने का मतलब बस इतना है कि यहाँ पे ज़्यादा घबराने की जरूरत नहीं है। अगर आप लोग ने अच्छे कॉइन में पैसा डाल के रखा हुआ है तो केवल आप लोग को होल्ड करना है, होल्ड करके रखिए, आने वाले दिनों में एक अच्छा प्रॉफिट आप सभी को होगा। दोस्तों अपना कॉइन मार्केट कैप आज के समय में 2 ट्रिलियन करीब आ चुका है। पिछले 24 घंटे के अंदर लगभग 9% करीब का डाउन हुआ है। और अगर आप देखेंगे आज से कुछ महीने पहले लगभग 3 ट्रिलियन के आसपास पहुंच चुका था 11 मार्च 2024। पिछले 24 घंटे के अंदर अगर आप लिक्विडेशन देखेंगे तो 677 मिलियन डॉलर के करीब का है। अब ये जो डंप आ रहा है उसके पीछे तीन बड़े रीजन है, वो मैं आपको एक एक करके बता देता हूँ। सबसे पहला जो रीजन है तो ये जो आपको अकाउंट दिख रहा है ये जर्मन गवर्नमेंट का अकाउंट है, जिनके पास 41.774K के करीब बीटीसी होल्डिंग है, जिसकी वैल्यू आज के समय में 2.27 बिलियन डॉलर के करीब का है। इनका आप पिछले कुछ दिनों का ट्रांजैक्शन देख सकते हैं। इसमें ये आपको दिखेगा कि ये अपने बीटीसी को एक्सचेंजों में डिपॉजिट कर रहे हैं और ऐसा फंड क्रिएट हो रहा है कि इनके पास जो टोटल बीटीसी होल्डिंग है उसको ये सेल करने वाले हैं। सेकेंड रीजन दोस्तों mt Gox. अगर आप लोग bitcoin DUNIYA को पिछले 2-3 सालों से फॉलो करते होंगे तो आप सभी को मैंने mt Gox के बारे में बताया हुआ था। ये वीडियो मैंने बनाया था 9 जुलाई 2022 को, आप देख लीजिए लगभग दो साल होने जा रहे हैं। आप लोग इस वीडियो को जाकर देखेंगे तो सारी कहानी आप लोगों को समझ में आ जाएगी। mt Gox के पास ये बीटीसी होल्डिंग है 141.687 के बीटीसी करीब का, और जिसकी वैल्यू अभी बिटकॉइन इतना डाउन हो गया उसके बावजूद आप देखेंगे तो 7.7 बिलियन डॉलर के करीब का है। न्यूज जो आ रही है जिसको मैंने आपसे अपने Telegram चैनल पर भी शेयर किया हुआ है, mt gox repayment start. आप लोग हमारे Twitter और Telegram अकाउंट को ज्वाइन करके रखिए, क्योंकि वीडियो तुरंत बनाना पॉसिबल नहीं है, वीडियो डेली बनाना पॉसिबल नहीं है मुझे अभी प्रेजेंट टाइम में, लेकिन जो मार्केट रिलेटेड अपडेट आ रहा है वो लगातार उन दोनों प्लेटफॉर्म पर मिल रहा है। उन दोनों का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, उसको जाके ज्वाइन कर लीजिए। इनका ये जो वॉलेट है आप देख सकते हैं इतने साल बाद एक्टिव हुआ है, तो ये जो फंड है कंफर्म माना जा रहा है और बताया ये जा रहा है कि ये जो 7.7 बिलियन डॉलर के करीब की बीटीसी इनके पास होल्ड है, इनका जब एक्सचेंज हैक हुआ था तो उस समय जितने भी यूजर्स थे उन सभी को दिया जाएगा और वो जो यूजर्स हैं अपने बीटीसी को सेल करेंगे, क्योंकि उस समय जो बिटकॉइन का प्राइस था आज के समय में बहुत ही ज़्यादा अंतर है। तो ये जो दो बड़े न्यूज़ है जिसकी वजह से मार्केट में डंप आ रहा है। आप वैल्यू अगर आप देखेंगे बिटकॉइन का जो प्राइस चल रहा है fifty four point three six six dollar के करीब का, यहाँ से कैलकुलेट करेंगे तो लगभग 10 बिलियन डॉलर करीब की बीटीसी सेल करने का फंड आ रहा है मार्केट में। और इसी बीच एक और न्यूज़ सोने पे सुहागा बनी, यूएस गवर्नमेंट के पास ये टोटल होल्डिंग है बिटकॉइन के और अदर आल्ट कॉइन के, और ये बताया ये जा रहा है कि आज से कुछ दिन पहले लगभग 26 जून को इनके द्वारा बीटीसी सेल किया गया। ये आप ट्रांजैक्शन आगे देख सकते हैं। और ये तीनों न्यूज़ जैसे ही मार्केट में आई वैसे ही बिटकॉइन के प्राइस में अपने crypto मार्केट में एक फियर का माहौल दिखा और मार्केट में एक बड़े लेवल पे डंप देखने को मिला। अब ये बीटीसी का चार्ट है, आज से दो दिन पहले मैंने आप सबको जो वीडियो बना दिया था उसमें बताया था ये इंपॉर्टेंट सपोर्ट जोन है, इसका 200 डेज मूविंग एवरेज जिसको इसने ब्रेक कर दिया एक दिन के अंदर ही। और लास्ट बार जो हम लोग फिफ्टी सिक्स, फिफ्टी सेवन वाले जोन से बाउंस बैक गए थे, इसको ब्रेक करके आज के समय में नीचे चल रहा है। नेक्स्ट जो इसका सपोर्ट है वो लगभग 52,000 के करीब का है। और उसके बाद अगर मार्केट में एक फंड क्रिएट होता है जो कि उम्मीद किया जा सकता है कि एक और फंड सुनने को आप सभी को मिलेगा, जैसे यूएसडीटी या यूएसडीसी डिपेक्स हो गया, ये सब न्यूज़ अगर मार्केट में आती है तो बिटकॉइन को हम लोग 50,000 या 47,000 के करीब का भी आते हुए देख सकते हैं। जरूरी नहीं दोस्तों ऐसा ही हो, लेकिन मैं बता रहा हूँ कि इस समय और भी फेयर का माहौल क्रिएट करने के लिए ऐसी न्यूज़ सुनने में आ सकती है। और एक चीज़ आप लोगों को दिखाना चाहूँगा, बिटकॉइन 200 डेज मूविंग एवरेज के नीचे चल रहा है, जो कि बहुत ही ख़राब न्यूज़ है हमारे लिए। अगर आप पास्ट में देखेंगे बिटकॉइन जब भी 200 डेज मूविंग एवरेज के नीचे गया है, बहुत ही दिनों तक उस रेजिस्टेंस को वो ब्रेक नहीं कर पाता है। आप चाहे 2021 जून मंथ के बाद से देखिए, बिटकॉइन मई मंथ में इसके नीचे आया था और एक अच्छा वॉल्यूम, मतलब उस समय हम लोग कहीं ना कहीं एक बुल मार्केट में थे, इस वजह से अगस्त मंथ में ही इसको ब्रेक करके ऊपर गया। फिर आप देखेंगे जनवरी 2022 को बिटकॉइन इसके नीचे आया और इसके ऊपर जाने में इसको एक साल लग गए। 15 जनवरी 2023 को फिर बिटकॉइन ने इस रेजिस्टेंस को ब्रेक किया। और फिर उसके बाद आप आ, आगे देखेंगे तो अगस्त 2023 में बिटकॉइन 200 डेज मूविंग एवरेज के नीचे आया और फिर अक्टूबर मंथ में ही इसको ब्रेक करके ऊपर चला गया। कारण क्या है, मार्केट में न्यूज़ थी बिटकॉइन ईटीएफ की और इसके अलावा बिटकॉइन की हाल्विंग आने वाली थी अगले कुछ महीनों में, तो इस वजह से एक अच्छा वॉल्यूम क्रिएट हुआ और इसको हम लोग ब्रेक करके ऊपर चले। बिटकॉइन जब भी इस रेजिस्टेंस को ब्रेक करके ऊपर गया तो आप देख सकते हैं एक अच्छी रैली देखने को मिली है। अभी फिर से हम लोग इसके नीचे आ गए हैं। उम्मीद हम ये करेंगे कि जल्द से जल्द हम लोग इस रेजिस्टेंस को ब्रेक करके ऊपर जाएं। अगर हम लोग अगले कुछ दिनों तक इसके नीचे रहते हैं, कोई और भी फट क्रिएट होता है तो हम लोग फिर से 47, 46 या 50 वाले जोन में जा सकते हैं। ये तो बात हो गई बिटकॉइन कहाँ तक नीचे जा सकता है, किस वजह से जा सकता है। अब हम लोग बात कर लेते हैं ऊपर जाने का रीजन क्या हो सकता है। एक तो रीजन मैं आप सबको यहाँ पे बताना चाहूँगा, आज से 2 वीक पहले मैंने आप सबको बताया हुआ था कि नवंबर मंथ में यूएस में इलेक्शन है और अगर ट्रंप जीतते हैं तो एक बहुत ही पॉजिटिव न्यूज़ रहेगी अपने crypto मार्केट के लिए। तो उस वजह से एक अच्छा वॉल्यूम जनरेट हो सकता है और ये जो 200 डेज मूविंग एवरेज है इसके ऊपर हम लोग जा सकते हैं। ज़्यादा डिटेल के लिए आप सभी जाके इस वीडियो को जो देख लीजिएगा। इसमें मैंने आप सभी को पॉलिटी 5 crypto कॉइन्स के बारे में बताए हुए हैं जो कि एक अच्छा परफॉर्मेंस कर सकते हैं उन दिनों के आसपास। और सेकेंड रीजन आप यहाँ देख सकते हैं एल सल्वाडोर के द्वारा बीटीसी एक्युमुलेशन हो रही है। ऐसे ऐसे बिटकॉइन नीचे जा रहे हैं वैसे ऐसे आप देख सकते हैं थोड़ा थोड़ा ही करके, लेकिन ये बीटीसी बाई कर रहे हैं। इनके पास लगभग 5600 के करीब बीटीसी होल्डिंग है। हमें लगता है कि अगले कुछ दिनों में आप सबको ये भी सुनने में आ सकता है कि माइक्रो स्ट्रेटजी ने इतना बिटकॉइन बाई किया है, इतना एवरेजिंग प्राइस होगा। कोई बहुत बड़ी बात नहीं होगी क्योंकि माइक्रो स्ट्रेटजी जब भी बिटकॉइन डाउन हुआ है तो उन्होंने बिटकॉइन को एक्युमुलेट किया है। तो मेरे हिसाब से बीटीसी और अपने crypto मार्केट का जो फ्यूचर है बिटकॉइन हाल्विंग के बाद जो एक हम लोग बुल रन देखते हैं उसको देखते हुए यहाँ पे जो वेल्स है, यहाँ पे जो स्मार्ट इन्वेस्टर है जरूर अब बीटीसी को बाय करेगा। इसके अलावा जो अच्छे अच्छे आल्ट कॉइन है उसको एक्युमुलेट करेगा और उनके द्वारा जो एक्युमुलेशन होगी और मार्केट में जो पैसा आएगा उस वजह से हम लोग को एक अच्छा अपट्रेंड अपने crypto मार्केट में देखने को मिलेगा। भले उसमें थोड़ा सा समय लग सकता है, लेकिन 2024 के लास्ट तक और 2025 के फर्स्ट एंड सेकेंड क्वार्टर में आप लोग देखेंगे जो अभी मार्केट है उसका अपोजिट ही रहेगा। और जो हम लोग का पोर्टफोलियो आज के समय में 30, 40, 50% करीब का डाउन दिख रहा है वो सभी आप सभी को लगभग 100 से 200% करीब का अप दिखेगा। बस क्या है, अपने crypto करेंसी को हम लोग को इस समय होल्ड करना है।
तो ये इन्फॉर्मेशन दोस्तों इस वीडियो में उम्मीद है कि आपको पसंद आई होगी। पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और एक बार फिर से कहूँगा अपने crypto करेंसी को होल्ड करके रखिए। अगर आप लोग के पास कुछ यूएसडीटी या कुछ आईएनआर पड़े हुए हैं तो आप चाहें तो इस सिचुएशन में कुछ पैसा डाल सकते हैं। जुलाई मंथ के मैंने कुछ कॉइन बताए हुए हैं, अभी बहुत ही ज़्यादा डाउन चले गए हैं। मैंने आप लोगों को बताया था कि सिक्सटी थाउजेंड के करीब का जब तक बिटकॉइन सपोर्ट बना के रखता है तब तक वो कॉल वैलिड है। अब बिटकॉइन वहाँ से बहुत ज़्यादा डाउन हुआ है तो वो भी कॉइन्स बहुत ही बड़े लेवल पर डंप हुए हैं। लेकिन जब मार्केट रिकवर होना स्टार्ट होगा तो मुझे उम्मीद है कि उन कॉइन्स में सबसे पहले रिकवरी देखने को मिलेगी। उसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप लोग जाके जरूर देख लीजिएगा। बाकी इस वीडियो में इतना ही। जय हिंद।